Hind everyone, I welcome you all to Awakening Classes. JKSSB finance account assistant exam में अब चार पाँच दिन रह गए। अच्छे से प्रिपरेशन करें। आपके रिश्तेदार फ्रेंड सब यहीं पर हैं, कोई कहीं नहीं भाग रहा है। तो पाँच दिन आप पढ़ाई में डेडिकेट करें। ऐसा नहीं है कि लास्ट के दिनों में प्रिपेयर करके कुछ नहीं होता, बहुत इंपैक्ट पड़ता है। अगर आप एमसीक्यूज वगैरह लगा रहे हो, आपने जो ऑलरेडी पढ़ा मटेरियल है उसको रिवाइज कर रहे हो, तो आपके एग्जाम में स्कोर जो है ना वो बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सो, बिना टाइम वेस्ट करे आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करेंगे। आज हम जनरल साइंस के एमसीक्यूज करेंगे कुछ और विद एक्सप्लेनेशन इस टॉपिक को प्रिपेयर करेंगे फॉर your exam. देखो, मैं चाहता हूं कि आप लोग ना अच्छे से एग्जाम दें, आपका भी रिजल्ट अच्छा आए और हमें भी खुशी हो कि हम जो एफर्ट्स कर रहे हैं आप बच्चों के लिए वो ऑन फील्ड भी दिखाई दे रहे हैं। स्टॉक असिस्टेंट में तो बहुत बच्चों के मैसेजेस आए थे वीएलडब्ल्यू के टाइम पे भी। हम चाहते हैं कि फाइनेंस के भी बच्चे जो हैं वो काफ़ी मेहनत करें और हमें भी ऐसा हो कि we are doing a great job. ठीक है, सो बिना टाइम वेस्ट के लेक्चर स्टार्ट करते हैं। The very first question is the SI unit of amount of substances. Amount of substance का एसआई यूनिट क्या है? केल्विन, कैंडिला, मोल या जूल। ठीक है, ऐसे तो एसआई यूनिट आप सभी क्वांटिटीज के याद नहीं रख सकते, बट जो सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज हैं, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज हैं वो फिजिकल क्वांटिटीज जो अपने में ही है और जिसको आप कहीं से नहीं निकाल सकते, तो वो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज के यूनिट आपको पता ही होना चाहिए। तो अमाउंट ऑफ सबस्टांस भी one of the seven fundamental physical quantity. पहले आप खुद ट्राई करो। देखो, इस क्वेश्चन का आंसर है option C mole. Amount of substance का एसआई यूनिट है मोल। देखो, टोटल सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज है। सबसे पहले आ गई लेंथ, ठीक है, ये सबको पता है। लेकिन लेंथ का एसआई यूनिट क्या है? लेंथ को मीटर में भी मेजर कर सकते हैं, किलोमीटर में भी, centimetre, but SI unit system international unit में लेंथ को किसमें मेजर करते हैं? मीटर में, ये याद रखना। Mass second fundamental physical quantity, इसमें इसको किसमें मेजर करते हैं हम? किलोग्राम में। ऐसे तो ग्राम, पाउंड किसमें भी कर सकते हैं, बट एसआई यूनिट क्या है? Kilogram. Time, third fundamental physical quantity time, इसको किसमें मेजर करते हैं? सेकंड में, याद रखना, ठीक है। Electric current, fourth fundamental physical quantity electric current, इसको किसमें मेजर करते हैं? अंपेयर में। किसमें मेजर करते हैं? अंपेयर, इलेक्ट्रिक करंट के यूनिट। Then is temperature, जो फिफ्थ फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है वो कौन सी है? टेम्परेचर। टेम्परेचर को किसमें मेजर करते हैं? सेल्सियस नहीं, मार कर देना, टेम्परेचर के एसआई यूनिट केल्विन होते हैं। क्या होते हैं? केल्विन, ठीक है, याद रखना, टेम्परेचर के एसआई यूनिट केल्विन होते हैं। Sixth fundamental physical quantity luminous intensity. क्या है? Luminous intensity. Luminous intensity के यूनिट क्या है? ल्यूमिनस इंटेंसिटी के यूनिट है कैंडिला, सीडी, ठीक है, क्या है? कैंडिला, याद रखना। और सेवंथ फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी कौन सी है? अमाउंट ऑफ सबस्टांस, जिसके यूनिट है मोल। ये सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज हैं। ये क्वांटिटीज के नाम और इनके यूनिट्स आपको पता हो, इसी से बाकी सारे निकलते हैं। जैसे स्पीड भी इसी से निकलेगा, फोर्स भी इसी से निकलेगा, बाकी सब इन्हीं से निकले, बट ये सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। उसके बाद दो सप्लीमेंट्री भी होते हैं जो एंगल्स को मेजर करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है।
जो प्लेन एंगल होता है, प्लेन एंगल मतलब जो टू डायमेंशन में एंगल बनता है। फॉर एग्जांपल ये टू डायमेंशन में जो एंगल बन रहा है इसको हम किसमें मेजर करते हैं, डिग्री नहीं कर देना, प्लेन एंगल को एसआई में किसमें मेजर करते हैं, रेडियन में। किसमें मेजर करते हैं, रेडियन में। और जो सॉलिड एंगल होता है मतलब जो थ्री डायमेंशन का एंगल होता है उसको किसमें मेजर करते हैं, स्टी रेडियन में। उसके कौन से यूनिट है, स्टी रेडियन। रेडियन को हम डिग्री में कन्वर्ट कर सकते हैं, बट एसआई यूनिट जो है प्लेन एंगल का वो रेडियन होता है और सॉलिड एंगल का स्टी रेडियन होता है। ये चीज़ आपने याद रखनी, ठीक है। I hope इस क्वेश्चन की हेल्प से हमने सारे फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज के यूनिट देख लिए। Moving towards question number second, when the boatman is jumped from the boat, एक बोटमैन है वो बोट से जंप कर जाता है, the boat is push back और उसकी वजह से बोट पीछे पुश होती है। जब भी आप जंप करोगे ना बोट से, देखना बोट पीछे वाली तरफ आती है। दिस इज एन एग्जाम्पल है, वो किसकी एग्जाम्पल है, न्यूटन के फर्स्ट लॉ की, थर्ड लॉ की, सेकंड लॉ या नन ऑफ these. तो ये किसकी एग्जाम्पल है, जब एक बोटमैन जंप करता है और बोट पुश बैक होती है, ये किसकी एग्जाम्पल है। I hope you have tried it. देखो इस क्वेश्चन का आंसर है न्यूटन थर्ड लॉ। देखो ये क्या हो रहा है, ये to every action there is equal and opposite reaction. आप बोट से जंप कर रहे हो नीचे, आपको बोट नीचे जंप करवा रही है तो आप बोट को पीछे धकेलोगे, तो ये होता है to every action there is equal and opposite reaction. ये न्यूटन थर्ड लॉ की एग्जांपल है। जैसे आप एक वॉल है अगर आपके सामने, मेरे सामने, मैं इस पे बॉल फेंकता हूँ तो मैं क्या करूंगा, मैं बॉल से फोर्स लगा रहा हूँ वॉल के ऊपर, अब वॉल उसी बॉल को वापस मेरी तरफ पुश करेगी, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन में इक्वल फोर्स लगाएगी। तो यही है न्यूटन का third law. Newton third law कहता है to every action there is equal and opposite reaction. इसी तरह न्यूटन फर्स्ट लॉ को लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं, याद रखना एग्जाम में पूछता है, which law of Newton is known as law of inertia, Newton first law is known as law of inertia. मतलब न्यूटन का पहला लॉ कहता है अगर एक बॉडी रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगी, जैसे मेरे सामने चेयर है वो रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगी, वो खुद ब खुद मूव नहीं कर सकती। अगर कोई बॉडी मूव कर रही है तो वो खुद ब खुद रेस्ट में नहीं आ सकती। फॉर एग्जाम्पल एक प्लेनेट अगर सन के आगे पीछे घूम रहा है तो वो घूमता ही रहेगा, वो खुद ब खुद रेस्ट में नहीं आ सकता, ठीक है। और अगर कोई बॉडी स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है तो वो अपनी डायरेक्शन खुद ब खुद चेंज नहीं कर सकती। अगर आपने किसी बॉडी को स्टेट स्टेट चेंज करनी है, मतलब रेस्ट से मोशन में लाना है, मोशन से रेस्ट में लेके जाना है या डायरेक्शन चेंज करें, तो आपको क्या लगानी पड़ेगी, फोर्स लगानी पड़ेगी, ठीक है। इसलिए न्यूटन फर्स्ट लॉ को लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं। ये जो होती है ना इनएबिलिटी किसी बॉडी की कि वो अपनी स्टेट खुद चेंज नहीं कर सकता, इसको बोलते हैं इनर्शिया। देखो मैं ये शॉर्ट शॉर्ट इसलिए बता रहा हूँ कि ऑलरेडी मैंने ये जनरल साइंस में पढ़ाया हुआ है आपको, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन वाला टॉपिक ये सारा पढ़ाया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा तो जनरल साइंस वाली प्लेलिस्ट जाके देखना, अभी भी टाइम है, दो तीन दिनों में आपको रिवाइज हो जाएगा। मैं शॉर्ट वीडियोज ही डालता हूँ जिसमें आपको टू द पॉइंट पढ़ाया जाता है एग्जाम रेलिवेंट। अब Newton second law of motion, Newton second law of motion is also very important. इससे हम फोर्स की डेफिनेशन निकलती है यहाँ से, ठीक है। देखो फोर्स, ये न्यूटन सेकंड लॉ कहता है कि जितनी आप फोर्स लगाओगे उतना बॉडी का मोमेंटम चेंज होता है, ठीक है। तो न्यूटन सेकंड लॉ कहता है कि force is directly proportional to rate of change of momentum. तो मोमेंटम आपको पता है किसके बराबर होता है, मास इंटू वेलोसिटी। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, d by d t of mass into velocity. Mass constant है, बाहर आ जाएगा तो डिफरेंशिएशन किसकी हो जाएगी, वेलोसिटी। तो वेलोसिटी के डेरिवेटिव विद टाइम क्या होता है, वेलोसिटी बाय टाइम क्या होता है, एक्सेलरेशन। इसका मतलब फोर्स किसके बराबर आता है, मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर। ये फॉर्मूला आपने याद रखना है, इसके बेसिस में न्यूमेरिकल भी पूछा जा सकता है। और ये न्यूटन सेकंड लॉ से डिराइव होता है कि फोर्स किसके बराबर होती है, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो ये कुछ न्यूटन सेकंड लॉ की चीजें थी जो आपने याद रखनी थी, ठीक है। Moving towards question number third, waves which do not require any material medium for their propagation are known as. ऐसी वेव्स जिनको किसी मटेरियल की जरूरत नहीं होती फॉर देयर प्रोपगेशन, मतलब अगर रास्ते में पार्टिकल्स नहीं भी, जैसे साउंड वेव है ना, अगर मैं बोल रहा हूँ आप तक पहुंच रही है, कहीं भी आगे पीछे कोई मेरे सुन रहा है, तो वो मटेरियल के थ्रू ही ट्रांसफर होती है। बट कुछ ऐसी वेव्स होती हैं जिनको मटेरियल की जरूरत नहीं होती है। फॉर एग्जांपल साउंड वेव के केस में होती है, एक पार्टिकल वाइब्रेट करेगा, वो अपनी वाइब्रेशन सेकंड को सेंड करेगा, सेकंड थर्ड में, इसी तरह से साउंड वेव ट्रेवल होती है। बट जिनको कोई भी मटेरियल मीडियम की जरूरत नहीं होती प्रोपगेशन की, वो कौन सी वेव्स होती हैं? Elastic waves, electromagnetic waves, mechanical waves या मैटर वेव। तो बाकी सबको होती है मटेरियल मीडियम की जरूरत, पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मटेरियल मीडियम की जरूरत नहीं होती for the propagation. For example जो सन से लाइट आती है, ठीक है, सन से जो लाइट आती है जिसको बोलते हैं विजिबल लाइट, क्या उसको मटेरियल मीडियम की जरूरत होती है? नहीं होती है। यूवी रेज को नहीं होती है, एक्स रेज को नहीं होती है, इंफ्रारेड रेज जो हीट रेडिएशन, आप सूरज की किरणों में बैठते हो तो आपको हीट महसूस होती है, इंफ्रारेड रेज की वजह से होती है, वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, इनको भी मटेरियल मीडियम की जरूरत नहीं होती है। इसी तरह माइक्रोवेव्स को भी नहीं होती है, रेडियो वेव्स को भी नहीं होती है, ठीक है। तो ये आपने याद रखना, ये सारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, इनको मटेरियल मीडियम की जरूरत नहीं होती है for propagation. I hope this question is clear to you. Moving towards question number fourth, if the value of the current flowing through a metal wire remain same, अगर करंट जो किसी मेटल वायर से फ्लो करी है वो सेम रहती है, मतलब करंट चेंज नहीं हो रही है, and the value of potential difference is increase six time, तो वी जो पोटेंशियल होता है उसको हम छह गुना बढ़ा देते हैं, करंट सेम है पोटेंशियल बढ़ा देते हैं, the value of electric power will, तो इलेक्ट्रिक पावर क्या बन जाएगी? अगर आपको इलेक्ट्रिक पावर वाला मेरा लेक्चर पढ़ा था, मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रिक पावर निकालने के फॉर्मूला। इलेक्ट्रिक पावर क्या होती है? पावर किसी भी चीज़ की क्या होती है, कोई इंसान कितना काम कितने टाइम में करता है वो उसकी पावर है। तो इलेक्ट्रिक पावर मतलब कोई भी इलेक्ट्रिकल एप्लियंसेस कितना काम करता है कितने टाइम में, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक पावर के डिफरेंट निकालने के डिफरेंट फॉर्मूले होते हैं। एक मैंने बताया था कितना काम करते हो कितना टाइम में, ये इलेक्ट्रिक पावर। एक मैंने बताया था एनर्जी अपॉन टाइम, कितनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी है, मतलब जितनी एनर्जी कंज्यूम होगी डिवाइडेड बाय टाइम, उसको इलेक्ट्रिक। एक मैंने आपको फॉर्मूला बताया था वी आई, मतलब पोटेंशियल और करंट को मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका क्या निकल जाता है, इलेक्ट्रिक पावर। अब इस फॉर्मूला की हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। वो क्या कह रहा है, current flowing through metal wire remain same, current same है, इसका मतलब आई सेम है तो आई को चेंज नहीं करेंगे। And the value of potential difference is increase six time, तो पोटेंशियल डिफरेंस छह टाइम बढ़ गया, मतलब पहले वी था अब कितना हो गया सिक्स we, ठीक है, अब कितना हो गया सिक्स we, छह टाइम्स बढ़ गया। अब पूछ क्या रहा है, then the value of electric power will be, तो पावर की कितनी वैल्यू हो जाएगी, तो पावर क्या हो जाएगा, पावर का फॉर्मूला होता है वी आई। अब यहाँ पर क्या हो गया सिक्स टाइम we आई, इसका मतलब पावर कितने गुना बढ़ गई, छह गुना बढ़ गई, ठीक है, क्योंकि सिक्स टाइम we आई हो गया ना, वी आई पावर ही होता है, मतलब नई पावर क्या होगी सिक्स टाइम पुरानी पावर के, तो पावर कितने गुना बढ़ गई, छह गुना बढ़ गई, जब आपका पोटेंशियल छह गुना बढ़ा और आपका करंट चेंज नहीं हुआ है। अगर यहाँ पर करंट भी दो गुना बढ़ जाता तो फिर टोटल पावर कितनी बढ़ जाती, छह गुना पोटेंशियल बढ़ जाता और दो गुना अगर करंट बढ़ जाती तो 12 टाइम्स जो है हमारी पावर बढ़ जाती। बट सिर्फ पोटेंशियल बढ़ रहा था 6 टाइम, तो 6 टाइम जो हमारी पावर बढ़ जाएगी। तो इसका ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा, इंक्रीज 6 टाइम। देखो ये फॉर्मूला की हेल्प से मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहता हूँ। अगर कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, अगर एक चीज़ कम हो रही है एक चीज़ बढ़ रही है, तो आपने सिर्फ उसके फॉर्मूला में पुट करना होता है, और फॉर्मूला में पुट करने के बाद उसको काट के देखना होता है न्यू पावर या न्यू अगर आपका पोटेंशियल है वो क्या आ रहा है, तो वही आपका फाइनल आंसर होगा। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number 5। If the temperature of a vessel containing water is 20 degree Celsius, ठीक है, ये कुछ भी नहीं है यहाँ पे। अगर किसी वेसल का वाटर है उस वेसल में उसका टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, इस temperature on the Kelvin scale will be, देखो टेम्परेचर सेल्सियस में दिया हुआ है, केल्विन में पूछ रहा है, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, 20 डिग्री सेल्सियस अगर पानी है उसको बताओ केल्विन में कितना होगा। आपको पता है केल्विन को हम सेल्सियस में और सेल्सियस को केल्विन में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको वो फॉर्मूला आता होता तो एक सेकंड लगता है। देखो अगर आपको टेम्परेचर दिया हुआ है ना सेल्सियस में, ठीक है, टेम्परेचर दिया हुआ है सेल्सियस में, उसमें अगर आप 273.15 ऐड कर देते हो तो वो बन जाता है टेम्परेचर इन केल्विन। ठीक है, ये एक फॉर्मूला होता है केल्विन और सेल्सियस के बीच में रिलेशन होता है। मतलब सेल्सियस में जो टेम्परेचर दिया हुआ है उसमें 273.15 को ऐड कर दो तो वो केल्विन बन जाता है। तो कितना सेल्सियस दिया हुआ है, 20 सेल्सियस, तो 20 डिग्री सेल्सियस प्लस 273.15, अब ये किस में बन गया, केल्विन में, तो 273 प्लस 20 कितना हो जाएगा, 293, 293.15 केल्विन इसका आंसर हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन ए। 15 भी डालना है साथ में, क्योंकि देखो ऑप्शन बी में 293 केल्विन है, तो 273.15 को जब हम सेल्सियस में ऐड करते हैं तो वो केल्विन बन जाता है। इसी तरह का एग्जाम में बोला हो, केल्विन दिया हो, सेल्सियस निकालना हो तो क्या करोगे, यहां से इसको इधर ले जाओ तो ये केल्विन में से माइनस हो जाएगा, तो जो केल्विन में दिया होगा उसमें से आप माइनस कर दोगे 273.15 तो वो आपका सेल्सियस निकल जाएगा। ठीक है, देखो बेसिकली ये क्यों होता है ऐसा, उसका एक रीजन है। देखो जो आपका सेल्सियस वाला स्केल है ना वो जाता है 0 डिग्री से 100 डिग्री, ठीक है, 0 डिग्री होता है आपको पता है आइस का, और 100 डिग्री हो गया वाटर का बॉयल होने का। ठीक है, सेल्सियस 0 से 100 जाता है, बट केल्विन पता है कहाँ से कहाँ जाता है, 273.15 से 373.15 में। इसलिए हम क्या करते हैं, इस 273 को जब हम 0 या सेल्सियस में ऐड कर देंगे तो वो क्या बन जाता है, केल्विन, और जब इसको माइनस कर देंगे तो वो क्या बन जाता है, सेल्सियस में। तो ये आपको फॉर्मूला और रिलेशन इनका पता होना चाहिए। I hope this question is clear to you. Moving towards question number 6, ATP molecule produced in adenosine triphosphate, जिसको एनर्जी करेंसी भी कहते हैं, ठीक है, एनर्जी का यूनिट है ये, ये कहाँ पर प्रोड्यूस होता है, प्लास्टिड्स में, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट में, ये लाइसोसोम्स में। देखो ये मैंने लास्ट लेक्चर में भी ये सारे आपको बताए थे, जो सेल ऑर्गेनील्स हैं यूकैरियोट्स में जो होते हैं, ये सारे मैंने आपको एक्सप्लेन करे थे। तो एटीपी मॉलिक्यूल कहाँ प्रोड्यूस होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में। Mitochondria is known as the power house of the cell, क्योंकि यहाँ पर एनर्जी बनती है। एनर्जी किसकी फॉर्म में बनती है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जिसको हम एनर्जी करेंसी भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको, energy currency of the cell. इसकी फुल फॉर्म क्या है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एग्जाम में पूछा जाता है, ये याद रखना, ठीक है। प्लास्टिड्स क्या होते हैं, प्लास्टिड्स जो है वो डबल डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनील्स होते हैं, प्लांट्स और एल्गी में प्रेजेंट होते हैं। इनका काम होता है स्टोर करना फूड को और मैन्युफैक्चर करना, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट मैंने आपको बताया था, क्लोरोप्लास्ट प्लांट में होते हैं, इनमें ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है जिसको बोलते हैं क्लोरोफिल, जिसमें मैग्नीशियम भी प्रेजेंट होता है, जो फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है, खाना बनाने में हेल्प करता है। लाइसोसोम्स को सुसाइडल बैग्स भी कहते हैं, मैंने आपको बताया था। ये बैक्टीरिया वगैरह को किल करते हैं, बट कई बार जो सेल है उसी को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, इसलिए हम इनको सुसाइडल बैग्स भी कहते हैं। ये ऑलरेडी मैंने अपने लास्ट लेक्चर में जनरल साइंस का आप देखना तीन चार दिन पहले लेक्चर आया था, ये वहाँ पर भी एमसीक्यू की हेल्प से ये सारा कवर करा था, ठीक है। Moving towards question number seven, देखो फिफ्टीन क्वेश्चन आज हमने कवर करने, हैव पेशेंस, अच्छे से पढ़ो, जो जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिल रही है इनको दिमाग में फिक्स करते जाओ, क्या पता यहीं से कोई क्वेश्चन फ्रेम होके आ जाए, ठीक है। जैसे स्टॉक असिस्टेंट के पेपर में ना, अब मैं देखता हूँ कमेंट सेक्शन में रिप्लाई नहीं कर पाता, कई बार टाइम नहीं होता इतना, बट कई बार कमेंट्स देख रहा होता ना, उन कमेंट्स में स्टॉक असिस्टेंट के बच्चे जिन्होंने एग्जाम दिया है ना, वो आके कहते हैं ये क्वेश्चन डायरेक्टली। आज मैं देख रहा था कंप्यूटर वाली प्लेलिस्ट के नीचे किसी ने करा होता कि तीन चार क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से आए हुए हैं, तो मतलब ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। क्यों? आप देखो, मैं सिर्फ एक एमसीक्यू नहीं बताता हूँ, साथ में चार पाँच तो मैं ऐसे ही एक्सप्लेन कर देता हूँ, तो कहीं ना कहीं वहाँ से क्वेश्चन जो है आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप इन लेक्चर्स को बिल्कुल भी इग्नोर मत करना, that will be beneficial to you. ये एग्जाम के बाद आपको पता चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। Dash are born male but become female when they grow up. इनमें से कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो मेल बोर्न होते हैं बट उनका जेंडर चेंज हो जाता है विद एज, मतलब एक साल के बाद ही वो उनका जेंडर चेंज हो जाता है। लिजर्ड्स, अर्थवॉर्म्स, स्पॉन्स या ऑयस्टर्स। तो कौन से होते हैं? मेल होते हैं, बोर्न मेल होते हैं बट फीमेल बन जाते हैं व्हेन दे ग्रो अप. इसका आंसर है ऑयस्टर्स। बेसिकली ऑयस्टर्स जो है वो एक साल के बाद उनका जेंडर जो है वो फीमेल वाला हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Wait, dash is the part of human heart which pumps oxygen rich blood, जिसमें ऑक्सीजन होता है, जिसको हम प्योर ब्लड कहते हैं। तो कौन सा पार्ट है ह्यूमन हार्ट का जो पंप करता है ऑक्सीजन रिच ब्लड को? Right ventricle, left atrium, right atrium या लेफ्ट वेंट्रिकल। कौन सा ब्लड पंप कर रहा है? ऑक्सीजन रिच ब्लड को पंप कर रहा है। तो इनमें से कौन सा पंप करता है ऑक्सीजन रिच ब्लड को? तो पहले आप खुद ट्राई करो। देखो इस क्वेश्चन का आंसर है लेफ्ट वेंट्रिकल। जो लेफ्ट वेंट्रिकल है वो जो है पंप करता है ऑक्सीजन रिच ब्लड, ठीक है। हार्ट की डायग्राम मैंने इसलिए डाली तो मुझे बनानी नहीं आती है, इसलिए मैं डायग्रामेटिकली बहुत वीक हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर दिया। इसके हेल्प से मैं आपको समझाऊंगा अभी हार्ट के बारे में। देखो सबसे पहली बात, हार्ट का फंक्शन क्या है? हार्ट का फंक्शन कोई ब्लड को प्यूरिफाई करना नहीं है। ब्लड को प्यूरिफाई करने का काम लंग्स का है। प्यूरिफाई करने का मतलब होता है डीऑक्सीजनेटेड को ऑक्सीजनेटेड में कन्वर्ट करना, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड वाले ब्लड को बोलते हैं डीऑक्सीजनेटेड, उसको ऑक्सीजनेटेड ब्लड में, क्योंकि ऑक्सीजन चाहिए हमारी बॉडी को, ब्लड के थ्रू ही जाता है हीमोग्लोबिन, आप सबको पता है, उसमें कन्वर्ट करना मतलब प्यूरिफाई करने का काम लंग्स का है। हार्ट का काम है सिर्फ ब्लड को पंप करना। हार्ट का काम फीलिंग्स नहीं है, उसको उसके साथ रिलेट मत करा करो, प्यार व्यार, यह हार्ट का काम नहीं है। हार्ट का काम है सिंपली ब्लड को पंप करना, ठीक है। आज हम ह्यूमन हार्ट को अच्छे से समझेंगे, ठीक है।
देखो मैं बताता हूँ क्योंकि ह्यूमन हार्ट के रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है, तो आई होप ये पिक्चर थोड़ी सी क्लियर हुई होगी आपको। वेट फॉर अ वाइल, अब होगी क्लियर ना, अब आपको थोड़ा इसमें पता चल रहा होगा। तो देखो कुछ चीज़ें यहाँ से आपने समझनी है। देखो हार्ट के दो पार्ट्स हैं यहाँ पर, लेफ्ट पार्ट और राइट पार्ट, ठीक है। ये आ गया राइट आर्ट्रियम, ये आ गया, ये लेफ्ट पोर्शन आ गया जिसमें लेफ्ट आर्ट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल, ये आ गया राइट आर्ट्रियम राइट वेंट्रिकल। देखो राइट साइड, देखो ये आपको दिखने में राइट लेफ्ट दिख रहा होगा, इसलिए दिख रहा होगा कि हार्ट के हिसाब से। अगर आप इसी फोन को उठा के अपने हार्ट के पास लेके जाओगे ना तो लेफ्ट लेफ्ट में ही दिखेगा और राइट राइट में, ठीक है। हम सामने से देख रहे हैं इसलिए लेफ्ट राइट दिख रहा है और राइट लेफ्ट। देखो राइट साइड में हमेशा जो होगा वो कौन सा ब्लड होगा, राइट साइड में हमारा इम्प्योर ब्लड होगा, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट साइड में होगा, लेफ्ट साइड में ऑक्सीजनेटेड ब्लड, मतलब इस साइड में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा और इस साइड में कौन सा होगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, ठीक है। सबसे पहले राइट साइड से स्टार्ट करते हैं। जो भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, देखो ये दिख रही है ना सुपीरियर वीना केवा और यहाँ पर दिख रही है इंफीरियर वीना, इनके थ्रू क्या होता है, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो कहाँ पर आता है, सबसे पहले आता है राइट आर्टरी में। राइट साइड में कहाँ पर आएगा ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, जो इम्प्योर ब्लड है वो कहाँ पर, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड कहाँ पर आएगा, राइट आर्टरी में। राइट आर्टरियम से ये कहाँ पर जाएगा, राइट वेंट्रिकल में, ठीक है। अब ये इम्प्योर ब्लड है, इम्प्योर ब्लड को क्या होना है, प्योर होना है। प्योर होने के लिए इसको कहाँ पर जाना पड़ेगा, लंग्स में। तो किसकी हेल्प से ये लंग्स में जाएगा, ये देखो यहाँ से जा रहा है ना, यहाँ से राइट वेंट्रिकल से ये ऊपर जा रहा है, ये क्या है, ये पल्मोनरी आर्टरीज हैं। तो पल्मोनरी आर्टरीज की हेल्प से राइट वेंट्रिकल से, मतलब राइट साइड से ब्लड कहाँ पर जाता है, जाता है लंग्स में। लंग्स में जाकर क्या होगा, प्यूरिफाई होगा। क्या होगा, प्यूरिफाई। अब प्यूरिफाई होने के बाद इसने कहाँ पर आना है, लेफ्ट साइड में, लेफ्ट आर्टरी में बेसिकली कहाँ पर आना है, प्यूरिफाई होकर कहाँ पर आना है, लेफ्ट आर्टरी में। तो वो प्यूरिफाई होने के बाद लंग से वो लेफ्ट आर्टरी में किसकी हेल्प से आता है, पल्मोनरी वीन्स की हेल्प से। पल्मोनरी वीन्स की हेल्प से वो कहाँ पर आएगा, वो आएगा लेफ्ट आर्टरियम में, ठीक है। अब ये कौन सा ब्लड है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, मतलब प्योर ब्लड है। इसके बाद ये कहाँ पर जाएगा, नीचे देखो लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा। कहाँ पर जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल। और लेफ्ट वेंट्रिकल के बाद ऑर्टा की हेल्प से, ये देखो ऑर्टा है, ये ऑर्टा की हेल्प से ये कहाँ पर चला जाएगा, ऑर्टा की हेल्प से ये डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में चला जाएगा, जहाँ पर, जहाँ पर ऑक्सीजन ब्लड की जरूरत होगी सेल डिवीजन के लिए और भी डिफरेंट फंक्शंस के लिए वहां पर पहुंचेगा, ठीक है। आई होप आपको समझ आएगा हार्ट कैसे काम करता है। देखो हार्ट में राइट साइड में इम्प्योर ब्लड होता है, कहाँ से इंटर होता है, सुपीरियर वीना केवा और इंफीरियर वीना केवा से। पहले जाएगा राइट आर्ट्रियम से, then right ventricle, right ventricle से लंग्स में जाएगा प्यूरिफाई होने के लिए, किसकी हेल्प से, पल्मोनरी आर्टरी की हेल्प से, ठीक है। कहाँ पर जाएगा, लंग्स में, फिर लंग्स में प्यूरिफाई होकर ऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी वीन की हेल्प से कहां पर पहुंचेगा, लेफ्ट आर्टरी में, लेफ्ट आर्टरी से लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑर्टा की हेल्प से different parts of the body, जहां पर जाके ब्रेकडाउन होती है फूड की, ग्लूकोज वगैरह बनता है, वो ऑलरेडी आपको डाइजेशन वगैरह में मैंने पढ़ाया हुआ है, ठीक है। आई होप ये चीज़ आपको क्लियर होगी होगी ह्यूमन हार्ट के बारे में। तो ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा, इसका आंसर क्यों लेफ्ट वेंट्रिकल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। The symbol of an element with atomic mass 35 And atomic number 17 is, देखो सिंबल पूछ रहा है, सिंबल पूछ रहा है किसी एलिमेंट का जिसका एटॉमिक मास कितना है 35 और एटॉमिक नंबर 17 है। तो आपने बताना है वो कौन सा एलिमेंट है, सल्फर है, क्लोरीन है, पोटेशियम है या सोडियम है। तो किसका एटॉमिक नंबर 17 होता है, ठीक है, किसका एटॉमिक नंबर 17 होता है, क्लोरीन का होता है। तो थोड़ा बहुत आपको एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास पता होना चाहिए। देखो सल्फर अगर हम बात करें, सल्फर का एटॉमिक नंबर 16 होता है, पोटेशियम का अगर हम बात करें, पोटेशियम का एटॉमिक नंबर 19 होता है, सोडियम का क्या होता है, सोडियम का इलाज। ये मैंने आपको बता दिया, बट आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए, ठीक है। विद ट्रिक्स भी ये याद किए जा सकते हैं, बट ऐसे थोड़ा बहुत एटलीस्ट 20 तक तो देख के ही जाना एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। The species which are confined to a particular area, ये तो बहुत बार पढ़ा दिया इन्वायरमेंट इकोलॉजी बायोडाइवर्सिटी में। तो जो स्पीशीज किसी एक पर्टिकुलर एरिया में रहती है उनको क्या बोलते हैं, एंडेमिक, एक्सटिंक्ट, पेंडेमिक और नन ऑफ these. तो एंडेमिक स्पीशीज होती है ना, जो स्पीशीज एक पर्टिकुलर एरिया में रहती है। फॉर एग्जांपल अगर हम हैंगुल की बात करें, कश्मीरी स्टैग, वो कश्मीर और सराउंडिंग एरिया में पाया जाता है, तो उनका एंडेमिक है। जैसे लाइन टेल्ड मकाक है, लाइन टेल, लाइन की तरह जिसकी टेल है, मकैक जो है मतलब मंकी की एक वैरायटी है, वो वेस्टर्न घाट्स में पाई जाती है, तो वो वेस्टर्न घाट का क्या हुआ, एंडेमिक हुआ। जैसे नील गाय वो इंडिया की एंडेमिक है, एशियाटिक लाइन इंडिया का एंडेमिक है, नीलगिरी तहर इंडिया में पाया जाता है तो इंडिया का एंडेमिक है। तो एंडेमिक स्पीशीज वो होती हैं जो किसी एक पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती हैं, इस तरह से आपने याद रखना है, ठीक है। ये इन्वायरमेंट इकोलॉजी वाले लेक्चर में सब पढ़ाया हुआ है, तो वो देख लेना प्लेलिस्ट, जनरल साइंस की प्लेलिस्ट में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, इन्वायरमेंट इकोलॉजी वाली भी डाल दूंगा। अगर आपने नहीं पढ़े तो वो लेक्चर जरूर देख लेना, that will be beneficial, ठीक है। Next question, deficiency of vitamin A in the diet causes disease. Vitamin A की डेफिशिएंसी से कौन सी डिसीज होती है इनमें से हमें बताना है, ठीक है। नाइट ब्लाइंडनेस, केराटोमलेशिया, जीरोथैल्मिया या ऑल ऑफ these. तो इनमें से कौन सी डिसीज होती है विटामिन ई से? अगर आपको केराटोमलेशिया पता ना भी हो, मान लेते हैं बी आपको नहीं पता है, नाइट ब्लाइंडनेस तो विटामिन ए से होती है, ये पता है, बताया था अपने लेक्चर में। जीरोथैल्मिया भी विटामिन ए की डेफिशिएंसी होता है, ये भी बताया था आपको। इसका मतलब दो ये तो है ही है, तो इसका मतलब ऑल ऑफ these इसका करेक्ट आंसर होगा। तो नाइट ब्लाइंडनेस, केराटोमलेशिया और जीरोथैल्मिया ये तीनों ही किसकी वजह से होते हैं, deficiency of vitamin A. Vitamin के बारे में अभी मैं आपको नहीं बताऊंगा, विटामिन पे मैंने एक हाईली डेडिकेटेड लेक्चर लाया था, वो लेक्चर जरूर देख लेना। विटामिन वाला पोर्शन ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा, मैक्सिमम पोर्शन वहां से आपका कवर हो जाएगा एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 पे मूव करते हैं। Which of the following is not a renewable source of energy. Renewable source जिसको बार बार यूज नहीं कर सकते, जो एक्सटिंक्ट हो, हो सकते हैं, इनमें से कौन सा रिन्यूएबल नहीं है जिनके लिमिटेड रिसोर्स। फॉर एग्जाम्पल कोयला हो गया, तो कौन सा नहीं है रिन्यूएबल सोर्स, ठीक है। कोयला रिन्यूएबल सोर्स नहीं है, ठीक है। रिन्यूएबल है जिसको आप बार बार यूज कर सकते हो, कोयला खत्म हो गया तो वापस कहाँ से यूज करोगे, तो हमें नॉट बताना है कौन सा रिन्यूएबल सोर्स नहीं है। Nuclear energy, hydro power, biomass या एनर्जी फ्रॉम वेस्ट, ठीक है।
तो इनमें से कौन सा रिन्यूएबल सोर्स नहीं है? रिन्यूएबल वो होता है जो अनलिमिटेड है, मतलब जिसको बार बार यूज कर सकते हो। तो न्यूक्लियर एनर्जी नहीं है। देखो न्यूक्लियर एनर्जी यूरेनियम वगैरह यूज करते हैं, लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, एक बार यूरेनियम डिस्ट्रॉय तो वापस कहाँ से बनना है, ठीक है। तो ये रिन्यूएबल सोर्स नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, question number thirteen, calcium oxide and water combine to form calcium hydroxide, ठीक है। कैल्शियम ऑक्साइड क्विक लाइम या लाइम मैंने आपको बताया था, इसमें जब वाटर को कंबाइन करते हैं, एच टू ओ मिलाते हैं, तो वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है जो स्लेक्ड लाइम है। ये मैंने आपको बताया हुआ ऑलरेडी, ठीक है, टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन वाले लेक्चर में। ये कौन सी रिएक्शन की एग्जांपल है? ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन और एक्सोथर्मिक दोनों है, कॉम्बिनेशन है, एंडोथर्मिक है, एक्सोथर्मिक। एंडोथर्मिक होती है जो हीट लेता है, एक्सोथर्मिक होता है जो हीट रिलीज करता है, कॉम्बिनेशन होता है जब दो से मिलके एक बनता है। तो देखो कॉम्बिनेशन तो ये है, दो से मिलके बना हुआ एक। अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शन कंफ्यूजिंग, ऑप्शन बी और ऑप्शन ए। ऑप्शन बी में सिर्फ कॉम्बिनेशन, ऑप्शन ए में कॉम्बिनेशन भी और एक्सोथर्मिक भी। अब बताओ जब क्विक लाइम वाटर में मिलता है, लाइम वाटर में मिलता है, स्लेक लाइम बनता है, ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, यहाँ पर हीट भी प्रोड्यूस होती है, तो इसका मतलब ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, both combination reaction and exothermic reaction, ये चीज आपने याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। A dynamo converts, dynamo is like generator. Dynamo किसको किस में कन्वर्ट करता है? शादियों में जाते हो जनरेटर लगा होता है, वो जनरेटर क्या करता है? जनरेटर में आप डालते हो डीजल या पेट्रोल डालते हो, वो उससे बिजली पैदा करता है। तो डायनेमो का काम बेसिकली क्या होता है, वो किसमें क्या प्रोड्यूस करता है? इलेक्ट्रिकल। इसका मतलब वो मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करता है। तो dynamo just like generator mechanical to electrical energy convert करता है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल, ध्यान से सोचो, ऐसी कौन सी आपके घर में चीज़ है जिसको आप बिजली प्रोवाइड करते हो और वो काम करती है? इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल वो कुछ काम करती है। सबसे अच्छी एग्जाम्पल है मोटर। कोई भी मोटर, पंखे की मोटर भी हो सकती है, बट अगर आप पानी वाली मोटर देखोगे तो आपको इजीली समझ आ जाएगा। आप घर पे बटन ऑन करते हो मोटर का तो पानी ऊपर पहुंच जाता है, मैकेनिकल काम हो रहा है, पानी ऊपर जा रहा है, तो बट आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मोटर किस में कन्वर्ट करिए, मैकेनिकल। इसी तरह पंखे की मोटर सारा यही काम करते हैं, electrical to mechanical. Chemical to electrical, इसकी एग्जाम्पल दो। ऐसी कोई एक आप बताओ क्या चीज़ है जो केमिकल से इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट, मतलब उसमें कुछ केमिकल्स पड़े हुए हैं जिसकी रिएक्शन की वजह से इलेक्ट्रिकल एनर्जी बन जाती है। पहले खुद सोचा करो दिमाग से, क्योंकि उधर एग्जाम में मैंने थोड़ी साथ जाना है। तो केमिकल टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी कौन कन्वर्ट करता है? फॉर एग्जांपल आपका इसकी बेस्ट एग्जांपल है बैटरी, सेल। सेल में क्या होता है, सेल में आपके केमिकल्स ही पड़े होते हैं, वो क्या करते हैं, केमिकल्स को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट कर देते हैं। तो cell is an example of chemical to electrical energy, ठीक है। And the last question of for today is, और JKSSB का फेवरेट क्वेश्चन है फिशन फ्यूजन, इसमें डालते रहता है क्वेश्चन वो। The splitting of a nucleus into smaller nuclei is, एक बड़े से न्यूक्लियस का स्मॉल न्यूक्लियाई में टूट जाना, इसको क्या बोलते हैं? फिशन बोलते हैं, फ्यूजन बोलते हैं, हाफ लाइफ बोलते हैं, गामा रेडिएशन बोलते हैं। तो देखो फॉर एग्जांपल ये आपने रिएक्शन पढ़ी है, यूरेनियम 235 है, एटॉमिक सॉरी यहाँ पर लिखे हैं दो सौ पैंतीस, इसका एटॉमिक मास है, ठीक है, मास नंबर जैसे इसको जब हम न्यूट्रॉन के साथ स्ट्राइक करते हैं ना तो ये टूट जाता है। किसमें टूटता है? इसमें एक बेरियम बनता है, बेरियम 141 बनता है, बेरियम बन जाता है, क्रिप्टॉन बन जाता है इसके साथ 92 आई थिंक, और तीन क्या बन जाते हैं, न्यूट्रॉन बन जाते हैं। देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पे यूरेनियम जो है वो एक कंपाउंड है, एक न्यूक्लियस था। जब हमने इसके ऊपर न्यूट्रॉन को गिराया तो ये न्यूट्रॉन को पहले तो एब्जॉर्ब कर लेता है तो 236 बन जाता है। ये अब टूट गया है बेरियम और क्रिप्टॉन में। तो जब भी एक न्यूक्लियस एक से ज्यादा न्यूक्लियस में टूट जाता है, that process is known as fission. उसको क्या बोलते हैं? फिशन। फिशन का मतलब है टूटना, फ्यूजन का मतलब होता है जुड़ना। यूरेनियम का प्रोसेस में क्या होता है? फिशन होता है, याद रखना। यूरेनियम में देखो ना, यूरेनियम टूट रहा है, बेरियम और क्रिप्टॉन बन रहे हैं, तो ये क्या एक फिशन है। बट अगर आपको बोले सन में कौन सी रिएक्शन होती है, वो फ्यूजन होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन, क्योंकि सन में क्या होता है, हाइड्रोजन मिलके हीलियम बन रहा होता है, तो that is an example of fusion. और फिशन की एग्जाम्पल क्या है? यूरेनियम का टूटना। एग्जाम के लिए रेलिवेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन JKSSB तो पूछ लेती है फिशन फ्यूजन में, ठीक है। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। तो कुछ क्वेश्चन हमने साइंस के कवर करे। देखो जनरल साइंस वाली प्लेलिस्ट जरूर देखना, वहां पर जो लेक्चर पढ़ा, अगर आपको जनरल साइंस में प्रॉब्लम है, इस तरह इकोनॉमिक्स, स्टैट्स, मैथमेटिक्स सभी पढ़ाया हुआ है, mcqs के थ्रू ही चीज़ें पढ़ाई हुई हैं, और इस टाइम में आपको mcqs लगाना बहुत बेनिफिशियल रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो अगर आपको जीके भी स्पेशल रेफरेंस टू J&K में भी प्रॉब्लम थी तो दो लेक्चर्स के ऑलरेडी आए, एक तो कल आया था, एक तीन चार दिन पहले आया था, उन लेक्चर्स को जरूर देखना। और जम्मू कश्मीर वाला पोर्शन एग्जाम में देख के जाना, आठ नौ क्वेश्चन वहां पर आने के चांसेस बन जाते हैं। और अगर आप चाहते हो कि और किसी टॉपिक के रिलेटेड, जिस तरह से ये मैराथन आ रहे हैं, अगर आप और किसी टॉपिक के रिलेटेड चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में बोलो, उस पर लेक्चर लाने की तीन चार दिन है आपके, तो जो भी आपकी डिमांड होगी उस पर लाने की हम कोशिश करेंगे। वैसे मैंने पोल डाला था साइंस का, ज़्यादा रिव्यू आए तो साइंस पे लाएंगे। जिन बच्चों ने कंप्यूटर पे मार्क करा तो कल कंप्यूटर पे भी एक इसी तरह का मैराथन सेशन ट्वेंटी थर्टी क्वेश्चन लेके हम कवर कर देंगे, ठीक है। I hope this lecture is clear to you. And अगर आपको हमारा कंटेंट और पढ़ाने का वे पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और रिकमेंड भी करें अदर स्टूडेंट्स को जो प्रिपेयर करें। देखो आप रिकमेंड करोगे, अगर आपको कंटेंट पसंद आता है, इसलिए मैं बोलता हूँ, तो आप रिकमेंड भी करें, इससे हमें भी हेल्प मिलेगी टू uh, हमारी रीच जो है वो बढ़ सके। So this is it for today, thank you so much for watching.